क्राम वाली बनी सोतन दोस्तों आप मेरी चैनल में स्वागत है अंजली गाउं की सीरी साधी नरकी है उसकी शाधी को दो साल भी चुके हैं उसके पती का नाम राजीव है और वो दोनों शहर में रहते हैं राजीव वैसे तो नेकदिल इंसान है लेकिन पराई ओरतों के सामने वो पिगल जाता है इसलिए अंजली हमेशा चिंता में रहती है ओफिस से आने के बाद रोज अंजली राजीव का फोन चेक करती है राजीव क्या अंजली तुम हमेशा मेरे उपर शक करती रहती हो अंजली मुझे तुम्हारे उपर कोई भरोसा नहीं है पता नहीं बाहर क्या करते रहते हो अंजली को हमेशा शक लगा रहता है इसमें अंजली कोई गलती नहीं है ऐसे ही दिन बीटते रहते हैं इतने में अंजली गलती हो जाती है और डॉक्टर सहब अंजली को घर का काम करने से मना कर देते हैं अंजली राजीव से कहती है अंजली डॉक्टर सहाब ने तो मुझे कोई काम करने से मना कर दिया है अब क्या होगा राजीव एक कामवाली भाई रखनी होगी तुम चिंता मत करो मैं सब कुछ संभाल जोंगा राजीव कामवाली भाई की कोच करता है औ और कहती है रूपा मैंने सुना है आप लोग कामवाली की तलाश में हो मुझे रख लो मैं बहुत अच्छा काम करती हूँ। रूपा की उम्रतीज के आसपास है और वो बहुत सुन्दर भी है। रूपा को देख कर राजीव फिखल जाता है और कहता है राजीव हाँ हाँ हम तुम्हें रख सकते हैं बिल्कुर रख सकते हैं। रुको पहले जाहस तो कर लेते हैं कि इसका हम घर कहां है ये आई कहां से है राजी उसकी क्या जवरत है अंजली अभी हमें कामवाली की जवरत है हम इसे रख लेते हैं राजीव अंजली की बात नहीं सुनता है और रूपा को काम पर रख लेता है रूपा घर के कामों में लग जाती है मगर उसके काम से अंजली बिल्कुल खुश नहीं है वो हर काम आधा अधूरा करती है और काम से जादा समय सजों धजने में लगा देती है राजीव तो बस रूपा को देखता ही रहता है अंजली, राजीव अभी तक तुम तयार नहीं हुए हो आज ओपिस नहीं जाओगे राजीव नहीं अंजली, आज अच्छा नहीं लग रहा है अंजली अराम करती रहती है और राजीव बैठ कर पूरा दिन रूपा को देखता रहता है रूपा आरे साथ क्या देख रहे हो राजीव तुम्हें देख रहा हूँ रूपा तुम किती सुन्दर हो ये सुनकर रूपा शर्मा कहती है रूपा ऐसा न बोलस आप मौलकिन सुन लेगी तब ववाल हो जाएगा राजीव तो फिर आज रात को जब तेरी मौलकिन सो जाएगी तब घर के बाहर चली आना हम दोनों बहुत गपे लड़ाएंगी यहां राजीव रूपा का दिल भेलाने में लगा हुआ है और उधर कमरे के अंदर बैठ कर अंजली सोच रही है अंजली आके राजीव को हुआ क्या है जो रोज आफिस जाने के लिए मरता था वो आज ऐसे ही घर पर क्यों बैठा है उस तो गढ़बर है रात को अंजली खाना खा कर सो जाती है राजीव इसी के इंतिजार में था अंजली के सोते ही राजीव घर के बाहर चला गया रूपा भी चली गई और दोनों मिलकर बाते करने लगे राजीव रूपा तुम्हें पता है तुम्हारे बाल बिलकुल रिशम जैसे है रूपा ऐसा नवोल सहाब मुझे शर्म आती है राजीव मैं सच बोल रहा हूँ और तुम्हारी आँखे इतनी सुन्दर हैं कि क्या बताऊं और तभी अंजली आ जाती है और दोनों को रंगे हातों पकड़ लेती है अंजली अच्छा तो ये चल रहा है है यहाँ पर मैं सो क्या गई तुम यह कामवाली के साथ गपे लड़ा रहे हो अंजली को देखकर दोनों घबरा जाते हैं रूपा डरी हुई आवाज में कहती है रूपा नहीं मालती मेरा कोई दोश नहीं है साहब ने ही मुझे बुलाया था राजीव अरे हाँ अंजली मैंने ही रूपा को बुलाया था असल में रूपा के पिता की तबियत बहुत खराब है इसलिए सोचा था कि उसे कुछ पैसे दे दूँ राजीव ये लो रूपा दोजार रूपे अब जाओ यहां से रूपा पैसे लेकर चली जाती लेकिन अंजली का शक नहीं जाता अगले दिन से अंजली ने रूपा के निगदानी करनी शू कर दी अंजली ये रूपा मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है और राजीव का तो कोई भरोसा ही नहीं है ऐसे ही कुछ महीने बीट गए इन महीनों में राजी रूपा पर पूरे तरीके से फिरा हो गया उसने रूपा की तंक्वा भी बढ़ा दी रूपा भी काम चोरी करने लगी एक दिन अंजली ने देखा कि उसके कमरे से उसकी घड़ी गायव है उसके उपर मुझे पहले से ही डाउल था राजीव अरे नहीं अंजली रूपा इतनी बुरी भी नहीं है तुम्हारी घड़ी कहीं गिर गई होगी राजीव मानने को राजी ही नहीं कि रूपा ऐसा कर सकती है उसके बाद से हर दो दिन में घर से कुछ न कुछ गायव होने लगा मगर राजीव ने रूपा को काम से नहीं निकाला क्योंकि वो तो रूपा से प्यार कर बैठा था अंजली ने सोचा कि कुछ तो करना ही पड़ेगा और इसके कुछ ही दिनों बाद अंजली अपना पेट पड़कर बैठ गए अंजली आह दर्थ हो रहा है पेट में बहुत दर्थ हो रहा है राजीव और रूपा दोड़कर आए राजीव ने अंजली को अस्पताल ले जाने के लिए गाड़ी बलाई और रूपा के हाथ में घर की चावी देकर राजीव अंजली को लेकर निकल पड़ा अस्पताल की तरफ कुछ देरबाद अंजली ने चिनाना बंद कर दिया और कहा अंजली पेट दर ठीक हो गया राजीव चलो आब घर वापस जलते हैं लेकिन अभी तो तुम दर से तड़क रही थी अंजली हाँ मगर अब में ठीक हो अब चलो घर वापस राजीव ने गाड़ी घुमाली घर के सामने पहुश गई अंजली ने देखा कि घर का दरवाजा खुला हुआ है अंजली राजीव को साथ घर के अंदर भुश गई और उसके बाद जो हुआ वो राजीव ने कभी सोचा भी नहीं था उन दोनों ने देखा कि रूपा घर का सारा समान इकठा करके एक पोटली में बांध रही है दोनों को देखका रूपा चौक गई रूपा अरे आप दोनों आप दोनों तो अस्पताल जाने वाले थे अंजली मैंने पेड़ दर्का नाटक किया था मुझे पता था कि तुम एक चोर हो इसलिए मुझे ये नाटक करना पड़ा राजीव छी रूपा छी मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी अंजली राजीव पुलिस बुलाओ रूपा अंजली के पैर पकड़कर रोने लगी रूपा मुझे माफ कर दमालके उससे गलती हो गई मगर अंजली ने एक बात नहीं सुनी कुछ देर बात पुलिस आ गई और रूपा को अरेस्ट करके ले गई अंजली ने राजीव से कहा अंजली देखो राजीव बीवी के अलावा और कोई सगा नहीं होता राजीव ने अंजली से माफी मांग ली राजीव मुझे माफ कर दो अंजली आज मुझे समझ में आ गया कि इस दुनिया में अगर कोई मुझे सकते जादा प्यार करता है तो वो तुम हो आज से में किसी भी औरत को आख उठा कर भी नहीं देखूँगा राजीव सुधर गया इसके बाद से ही उसने और किसी औरत से बात भी नहीं की कुछ मैनों बाद दोनों को एक बेटा हुआ और वो सभी खुशी-खुशी रहने लगे अगर आपको यह खानी पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें थैंस पूर वाचिंग गाइस में नेक्स्ट खानी का वेट करो